वेलकम तो CBSC Computer Education तोड़े वी आर डिस्कस अबाट दा क्लास 7 चेप्टर 3 इस Computer Virus इंसाइड इस वीडियो भी विल डिस्कस अबाट दा रिमेंग पार्ट आप Computer Virus इससे पहले जो हमने वीडियो बनाया था उसमें हमने कुछ टॉपिक को कम्प्लीट कर लिया है तो हमने सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया फिर हमने Computer Virus के बारे में जाना फिर उसके बाद हमने Computer Virus कैसे इंटर कर सकता है इसके बारे में जाना फिर उसके बाद हमने कुछ Computer Virus के बारे में जाना फिर उसके बाद हमने Computer Virus के History के बारे में जाना और उसके अलावा कुछ ऐसे वाइरसे के बारे में जाना जिससे हमारे कम्प्यूटर में इंटर होने के बाज वो इस पेसिफिक डेट या टाइम में एक्टिवेट होते है फिर उसके बाद लास्ट में हमने रॉग वाइरस के बारे में पढ़ा था अब इस वीडियो में हम जो है उसके जो रिमेनिंग पार्ट से उसके बारे में स्टार्ट करते हैं तो फस्ट वी अरिस्ट इस टापिक डैट इस इमेल वाइरस तो इमेल वाइरस जर्री स्टार्ट करता है जब कोई email जो है एक user जो है दूसरे को email करता है तो उसके साथ वो virus उसके साथ travel कर देता है और जब वो virus किसी दूसरे के computer में जाएगा तो उसके पास जीतने भी उसके mail address रहेंगे Suppose आप एक mobile यूज़ करते हैं तो mobile में हो सकते कि किसी का message आपके पास आए और message के साथ अगर आपके पास virus आ जाता है तो virus जो है आपके mobile में जितने ही लोगों का number रहेगा सब को एक message send कर देगा तो वैसी same email virus क्या करता है किसी के through जो है email आपके पास आएगा जिसमें virus रहेगा तो आपके पास जितने लोगों का email address रहेगा सारे लोगों के पास वो mail कर देगा जिससे आपके system में automatically main generate होना चालू हो जाएगा तो ये email virus क्या करता है कई सारे लोगों को email को replicate करना चालू कर देता है next topic is Trojan Horse Trojan Horse is a malware that is a malicious software it seems to perform a useful function but actually perform the destructive function such as destroying the data stored in the computer actual Trojan Horse is a malware which is a malicious harmful software यहां देखने में तो हमारे लिए useful function लगता है but actually destructive याने नुखसान पहुचाने वाला काम करता है जैसे आपके system में जो file या data store है उनको क्या करना चालू कर देगा delete या destroy करना चालू कर देगा साथ ही साथ ये outside user याने कोई ऐसा user आपके system में इंटर कराने या hacker को इंटर कराने की facility प्रोवाइट कराता है और लेकिन computer में जो trojan horse होता है वो अपने आपको replicate नहीं करता है याने इसका मतलब अपने आपको बढ़ाता नहीं है जब तक इसमें user interact ना करे कुछ trojan horse की example है जैसे nuclear rate, bitford, gelob, mockmax, tropic और beast ये कुछ example है trojan horse के Now we are discussing about the next topic that is history bites Inside this topic we will discuss about the history of trojan horse इससे पारा जो हमने trojan horse के बारे में पढ़ा और इसी में हम पढ़ेंगे trojan horse के history के बारे में कि जैसे आपको मालम होगा कि trojan horse जो है कि देखने में तो एनुसेंट जैसे दखता है लेकिन कहीं न कहीं हमारे पाइडिया सिस्टम को क्या करता है डिस्ट्राय करता है तो इसका नाम देने के पीछे की story है ये story इस प्रकार है कि युनान एक country था उन्होंने उसके एक जो है नेवर country पडोसी country जिसका नाम था ग्रिक तो उन्होंने ग्रिक country को अपना गुलाम बनाने के लिए उसके अंदर राज करने के लिए उन्होंने कई बार प्लानिंग किया लेकिन उन्होंने एक बार एक नया तरीके से प्लानिंग किया उन्होंने क्या प्लानिंग किया कि उन्होंने एक घोड़ा बनाया बहुत थी huge size हो गोड़ा यहने बहुत बड़ा बनाया और घोड़े का डिजाइनिंग इस प्रकार से बनाया कि घोड़े के अंदर कई सारे soldiers यहने उसकी योद्धा cynic जो है छुप सके और वो cynic जो है उन कंट्री में ले जाया गया तो ग्रिक कंट्री में ले जाने के बाद उसमें जो सैनिक चुपे हुए थे जैसी रात होता है तो सैनिक जो है बाहर आते हैं और बाहर आके जो है पूरे जो है ग्रिक कंट्री पर क्या कर देते हैं युद्ध कर देते हैं इस प्रकार से ग्रिक क लग रहा था। प्म आइसे हमारे इस्टम को एसे वाइरसे से सकते हैं जो देखने में तो हमको पता ना चले। लेकिन कहीं समको क्या कर सकते नुक्सान पहुंचाते हैं। इस लिए इस वाईरस को नाम जो है ट्रोजन होर से दिया गया है। Now, we are discussing about the next topic that is Computer Worms. Computer Worms is a computer program that replicates itself very fast and disrupts entire network. Computer Worms is a computer program that replicates itself many times without any help. And when you connect to the internet or land, you will lose the whole network. And when you enter the computer Worms, you will infect your email. You will start to reproduce your own. You will start to create copies of your data. And you can change your computer network. Or you can change your data in your system. This example is Computer Worms, Happy 99, Code Red, Nimda, VT and Storms. This is an example of Computer Worms. If we are talking about this, we have to talk about the threats of computers, computer virus, email virus or Trojan horse. It is necessary to activate human or human. But Computer Worms is such a harmful program. We have to talk about the protection of the virus. Now, we are discussing about the protecting from the virus. Now, we have to talk about some of our systems that can affect our system. So, we have to talk about the prevention of the virus. So, we have to talk about the prevention of the virus. So, we have to talk about the virus in our system. So, we need to talk about our system, which means how to prevent the virus in our system from the virus. So, we need to talk about the virus from the virus into the virus. ही ना करें तो antivirus के बारे में हम definition पढ़ लेते हैं तो antivirus is a software designed to protect a system from viruses यह यह एक software है जो हमारे system को virus attacks से क्या करता है बचाता है इन दा आडर टू बे इफेक्टिव इट मस्ट भी रन ऑन डा बेक्राउंड एक आल दा टाइम और antivirus हमारे system में हमेशा क्या रहता है background में उसको चलते ही रहता है याने हमेशा चलते रहेगा तभी तो कभी भी virus अगर इंटर करता है तो वो उसको क्या कर देगा वहीं पर रोक देगा और साथ ही साथ हमको ये भी मालूम होना चाहिए कि antivirus software को हमको समय समय पर update करते रहना चाहिए ताकि अगर कोई नया latest virus आया होगा तो उसको मारने के उसके अंदर capacity क्या हो सके build हो सके now we are discuss about the some example of antivirus तो कुछ एक्जांपल जैसे antivirus के है app, prot, mac free antivirus है northern antivirus है, doctor sunamon antivirus toolkit है thunderbite antivirus है avg antivirus है casper sky antivirus है इसके अलाव़ जो है आपका net protector और quick heal antivirus का आप यूज करके अपने system को क्या कर सकते हैं वाइरस से बचा सकते है निश टॉपिकी से precautions to be taken by computer user जरूए नहीं है कि हर बार जो problem है वो केवल virus worms या ट्रोजन होर्स के कारणा है कई बार user के fault के कारण भी हमारा system जो है खराब हो सकता है या उसमें कोई fault आ सकता है तो computer का जो user जो रहेगा है उसको कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूई है जैसे first take regular backups of all important files जो उसके पास जो important file है उसको समय समय पर उसको backup या दूसरा copy उसको बना के रखना चाहिए क्योंकि computer electronic device है कभी भी खराब हो सकता है second boot from hard disk हमको हमेशा जो है अपने system को hard disk से ही boot कराना चाहिए boot कराने का मसलब start कराना कोई दूसरे device से start नहीं कराना चाहिए जिससे वाइरस आने की संभावन बढ़ जाती है third perform a antivirus checks on all incoming file जब भी हम कोई file हमारे system में enter करते हैं जैसे हम pen trail लगाते हैं तो pen trail से जब भी data copy किया जाएगा हमारे system में तो इस बात का ध्यान रखना है कि उसको क्या किया जाए एक बार scan किया जाए ताकि उसमें जो वाइरस होगा वो वाइरस क्या हो जाए वहीं पे रूख जाए जिसे हमारे system जो है वाइरस के अटेक से बज जाएगा next use updated antivirus vaccine so that even the latest virus are covered हमको हमेशा अपने antivirus को क्या करना चाहिए update करना चाहिए ताकि जो new vaccine antivirus के पास आ सके ताकि जो नया वाइरस आया होगा उसको क्या कर सके खतम कर सके उसको हटा सके इसके अलावा भी जब हम कभी इंटरनेट यूज करते हैं तो हमको कुछ जो है इंटरनेट यूज करते समय कुछ precautions या सावधानी बरतनी चाहिए जैसे never download from the unreliable site हमको ऐसे website से कभी डाउनलोड नहीं करना चाहिए जो unreliable हो या फिर unauthorized हो जिसमें हमको मालूम ना हो क्यों साइट कैसा है second never trust the free antivirus program कभी भी हमको free या कि antivirus के उपर believe नहीं करना चाहिए क्योंकि वह antivirus जो है वाइरस भी इंटर करा सकते है third never open unknown links हमको कभी भी जिस link के बारे हमको जानकारी नहीं है उस link पे कभी भी क्लिक नहीं करना चाहिए अदर्वाइस हमारे system में कोई वाइरस जहां वाम्स इंटर कर सकते हैं next is never share your computer with strangers कभी भी हमको अपना system जो है stranger अर्थात अजनभी या unknown person के साथ share नहीं करना चाहिए otherwise वह हमारे system में जो data है उसको किसी के साथ share कर सकता है या पिर उसको misuse कर सकता है साथ ही साथ हो जाए तो आपके system के important data को delete भी कर सकता है वाइरस इंटर करा सकता है इसलिए हमको कभी भी जिसको हमको मालूम नहीं है unknown person के साथ अपने system को share नहीं करना चाहिए इससे हमको बचना चाहिए next never use pirated software कभी भी हमको pirated या फिर जो software aspire हो गया है वो software का use नहीं करना चाहिए जिससे हमारे system को corrupt होने यहां कि इसमें वाइरस इंटर करने की जो possibilities है वो बढ़ जाती है तो इस प्रकार से हमारे यह chapter जो कंप्लीट होता है आगे के लिए आप बने रहे इस चैनल पर और चैनल को like करे subscribe करे दोस्तों को share करे और अभी के लिए thank you